हेलो फ्रेंड्स मेरे खुशी रेसिपी चैनल में आपका स्वागत है आज मैं आपके लिए एक नए तरह से बने गुलाब रामों की रेसिपी लेकर आई हूँ फ्रेंड्स ये रेसिपी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि आने वाली नहीं नहीं वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे तो चलिए इसे बनाने स्टार्ट करते हैं इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम तपेली में एक कटोरी शक्र डालेंगे अब इसमें हम डेल कटोरी पानी एड करें और इसे एक गुबाल आने तक पकाएंगे साथ हीस में हम एक चमच पाउडर डालेंगे और इसे पकने देंगे घेज की फ्लेम को हम मेडियम कर देते हैं जब तक टक चाषुनि पक रहे है तब तक हम बलाव जामून का मिश्रन तयार कर लेते हैं बावल में हम एक कटोरी मि धंच मिला देगे एक जुट की बेकिंग सोडा डालेंगे और साथ ही आधा जमस बत्र डालेंगे है अब इसे हम मिक्स करते हुए थोड़ा थोड़ा डुढ डालकर इसका डोब बना लेंगे दूथ को हम थोड़ा थोड़ा करके ही डालेंगे उतकी मिलक पादर बहुत जल्दी घीला हो जाता है। कि इसका हमें सॉफ्ट डो ही बनाना है टाइट डो नहीं बनाना है टाइट डो बनाने से गुलाब जामून सॉफ्ट नहीं बनेंगे अब इसे हम ढखका रख देंगे देखिए चश्णी में उबाल आने लगा है इसे हमें ज्यादा नहीं पकाना है इसे हम 3-4 मिनिट तक और पका लेंगे तिन से 4 मिनिट हो गये हैं चाश्णी को बस हम इतना ही पकाएंगे चाश्णी को हमें गाड़ा नहीं करना है इसे हम हलकी सी चिपचिपी ही रखेंगे अब हम गेस को बंद कर देंगे और चाश्णी को ढख देंगे डो भी अच्छे सेट हो गया है अब हम इसके छोटी छोटी बॉल बनाएंगे देखिए इसके हमें इतनी बड़ी बॉल बनानी है अब इसे हम प्लेट में रख लेंगे करते है इसी तरह से हम सारी बॉल्ड बना लेंगे कि गेश पर मैंने पहले से कडाइं में गी-गर्म होने रख दिया था घी की जगापर आप तेल का भी यूज कर सकते हैं गी-गर्म हो गया है अब हम भीड़ को घी में दालेंगे जैस की फ्लेम को हमें लोह ही रखना है तेज फ्लेम पर गुलाब जामौ उपर से सिख जाएंगे लेकिन अंदर से कच्चे ही रह जाएंगे इसलिए हम जैस को लोहे रखेंगे बॉल्स को हम पल्टा पल्टा कर गॉल्टन ब्राउन होने तक तर लेंगे देखे बॉल्स गॉल्डन ब्राउन हो गई है अब हम इने कडाई में से निकाल कर डारेक्ट चाष्णी में ही डालेंगे चाष्णी भी हलकिसी ठंडी हो गई है इसी तरह से सारी बॉल्स को तल कर हम चाष्णी में डाल देंगे अब इने हम एक गंटे तक चाष्णी में ही रहने देंगे और इसे कवर कर लेंगे एक गंटा हो गया है गुलाब जामुन को मैंने बाउल में निकाल लिया है जितने रसे लेगी मिल्क पाउडर के गुलाब जामुन दिख रहे हैं खाने में भी यह उतने ही टेस्टी है इन्हें आप एक बार जरूर बना कर देखें फ्रेंड्स यह रेसिपी आपको पसंद आय तो वीडियो को लाइक जरूर करें मुझे कमेंट करके जरूर बताएं कि यह वीडियो आपको कैसी लगी और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भोले थैंक यू फ्रेंड्स